प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की है कि सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP अब छह हजार रुपये प्रति क्विंटल होगा, जिससे विदर्भ और मराठवाड़ा जैसे क्षेत्रों में चुनौतियों का सामना कर रहे किसानों को काफी राहत मिलेगी। यह फैसला तब आया है जब महायुति गठबंधन सरकार को सोयाबीन की कीमतों को लेकर विपक्ष के हमलों को झेलना पड़ रहा है। प्रधानमंत्री ने एक चुनावी सभा में बोलते हुए कहा कि उनकी सरकार ने सोयाबीन की MSP को छह हजार रुपये करने का वादा किया है। फिलहाल सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य चार हजार नौ सौ रुपये के आसपास चल रहा है। हालांकि किसानों की शिकायत है कि उनकी उपज की कीमत MSP से बहुत नीचे चल रही है। महाराष्ट्र में उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने पहले भावांतर योजना की शुरुआत की थी, जिसके तहत किसानों को उनके सोयाबीन के MSP से नीचे बिकने पर कीमत में अंतर का पैसा मिलेगा। प्रधानमंत्री मोदी की ओर से छह हजार रुपये MSP की घोषणा के बाद सोयाबीन किसान, खासकर विदर्भ जैसे क्षेत्रों में राहत महसूस करेंगे, क्योंकि उनकी कई दिनों की शिकायत थी कि सोयाबीन का भाव MSP से बहुत नीचे चल रहा है, जिससे उन्हें भारी घाटा हो रहा है। लेकिन अब छह हजार रुपये घोषणा होने से MSP से लगभग एक हजार रुपये अधिक मिलने की संभावना बढ़ गई है। सोयाबीन महाराष्ट्र में किसानों द्वारा उगाई जाने वाली एक प्रमुख नकदी फसल है, खास तौर पर दिवाली से पहले। विदर्भ और मराठवाड़ा क्षेत्रों में सोयाबीन का उत्पादन काफी अधिक होता है, जिसमें वाशिम, बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, चंद्रपुर और भंडारा जैसे जिले शामिल हैं। विशेषज्ञों का अनुमान है कि अकेले पश्चिमी विदर्भ में 7,100 करोड़ रुपए से अधिक का सोयाबीन उत्पादन होता है। जनसभा में बोलते हुए पीएम मोदी ने कहा कि सरकार की योजनाओं से चार लाख से अधिक किसानों को फायदा मिला है। इसमें नमो शेतकरी योजना बड़ी भूमिका निभा रही है। इस योजना में किसानों को डबल पैसा मिल रहा है। पीएम मोदी ने कहा, हमारी सरकार सोयाबीन किसानों को संकट से उबारने को अलग से पाँच हजार रुपये दे रही है। महायुति सरकार ने सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य छह हजार रुपये प्रति क्विंटल करने का भी वायदा किया है। पीएम मोदी ने कहा, अगले पांच वर्षों में किसानों का फायदा भी बढ़ेगा और उन्हें नए अवसर भी मिलेंगे। हम इस प्रयास में लगे हैं कि किसानों को बिजली बिल की चिंता न हो, इसलिए हम हर खेत तक सोलर ऊर्जा पहुंचाने में जुटे हैं। बड़ी संख्या में सिंचाई पंपों को सोलर पंपों में बदला जा रहा है। यही नहीं, हमने डेयरी किसानों की भी चिंता की है। हम गोपालक पशुपालक किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा दे रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.